नमस्कार। आदर्श शिक्षण संस्थान नागौर की ऑनलाइन कक्षा में आपका हार्दिक अभिनंदन। पिछले वीडियो में मैंने पाँचवें पाठ के प्रश्न उत्तरों के बारे में बताया था। आज हम पाठ छः इसके अर्थ के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। देखिए, यहाँ पर समुद्र तट, समुद्र का किनारा। पाठ का नाम है समुद्र तट है, समुद्र का किनारा। चित्र दिया गया है। यहाँ पर कौन क्या कर रहा है, सबसे पहले तो ये देखिए, कुछ घूम रहे हैं, कुछ खेल रहे हैं, कुछ मिट्टी के घर बना रहे हैं। इस प्रकार का इस पाठ का हिंदी अनुवाद मिलेगा। एष है समुद्र तट है, यह समुद्र तट है। अत्र जनाः पर्यटनाय आगच्छन्ति, यहाँ पर लोग घूमने के लिए आते हैं, पर्यटनाय घूमने के लिए। केचन तरंगैः क्रीडन्ति, केचन यानी कुछ लहरों से खेलते हैं, तरंगैः यानी लहरों से। केचन च नौका भी जल विहारम कुर्वन्ति, और कुछ नौका भी यानी नावों से, नौकाओं से जल विहार करते हैं। तेषु केचन कंदुकेन क्रीडन्ति, उनमें से कुछ गेंद से खेलते हैं। बालिकाः बालकाः च बालुकाभिः बालुकागृहं रचयन्ति, बालिकाएँ और बालक बालू से, बालू यानी रेत, बालू रेत से बालू के घर बनाते हैं। मध्ये मध्ये तरंगाः बालुकागृहं प्रवाहयन्ति, बीच बीच में लहरें बालू के बने हुए घरों को बहा कर ले जाती है, बहा देती है। एषा क्रीड़ा प्रचलति एव, यह क्रीड़ा चलती ही रहती है। समुद्रतटाः न केवलं पर्यटन स्थान स्थानानि स्थानानि, माफ कीजिएगा वापस बोल रहा हूं, समुद्रतटाः न केवलं पर्यटन स्थानानि, समुद्र तटा न केवल पर्यटन स्थानानि, हाँ, अब सही हुआ है, पर्यटन स्थानानि। मेरे से बार बार से स्थलानि बोला जा रहा था और वो भी अशुद्ध। समुद्र तट न केवल घूमने के स्थान है, अत्र मत्स्यजीविनः अपि स्वजीविकां चालयन्ति।